गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स, हमने भूतकाल के चार भेद कल पढ़ लिए थे, आज हम अगले करेंगे। अगला जो भेद है पांचवा, वो है संदिग्ध भूतकाल। संदिग्ध भूतकाल क्या है बेटा? क्रिया के जिस रूप से उसके बीते हुए समय में होने का संदेह होता है उसे संदिग्ध भूतकाल कहते हैं। जैसे कार्य जो है बीते हुए समय में कंप्लीट हुआ है, उसके बारे में संदेह होता है, वह होता है संदिग्ध भूतकाल। जैसे सोनू मेरे घर आया होगा, मतलब उसके बारे में ये संदेह व्यक्त किया जा रहा है कि वो मेरे घर आया होगा। बारिश हुई होगी, दादा दादी ने टीवी देखा होगा, मतलब ये कार्य है वो बीते हुए समय में यानी भूतकाल में हो चुके हैं, लेकिन उनके बारे में संदिग्धता है कि ये कार्य मतलब पक्का नहीं है कि ये कार्य हुए हैं या नहीं हुए हैं। तो इन वाक्यों में आया होगा, हुई होगी तथा देखा होगा क्रियाओं से पता चलता है कि कार्य भूतकाल में हुआ है या नहीं हुआ है, अतः ये क्रियाएं संदिग्ध भूतकाल की हैं। इसके बाद आता है हेतु हेतुमद भूतकाल। क्रिया के जिस रूप से यह पता चलता है कि कार्य भूतकाल में हो सकता था परंतु किसी अन्य कार्य के न होने के कारण न हो सका, उसे हेतु हेतुमद भूतकाल कहते हैं। यानी इसमें क्या है बेटा, इसमें एक क्रिया दूसरी क्रिया के ऊपर निर्भर होती है। तो ये भूतकाल का हम पढ़ रहे हैं, तो इसमें ये कार्य भूतकाल में हो सकता था लेकिन वो उस कार्य की वजह से नहीं हुआ, तो ये होते हैं हेतु हेतुमद भूतकाल। जैसे यदि वर्षा होती तो फसल अच्छी होती, यानी वर्षा नहीं हुई तो फसल भी अच्छी नहीं हुई। पौधों में पानी दिया होता तो वे हरे होते, राकेश पढ़ता तो पास हो जाता। तो इन वाक्यों में वर्षा होती, अच्छी होती, पानी दिया होता, हरे होते तथा पढ़ता पास हो जाता, इनमें ये जो क्रियाएं हैं ये क्रियाएं एक दूसरे के ऊपर निर्भर हैं। तो ये क्रियाएं जो हैं हेतु हेतुमद भूतकाल की हैं। इसके बारे में हमने कल पढ़ लिया था बेटा। अब दूसरा है वर्तमान काल। वर्तमान काल क्या है? क्रिया के जिस रूप से उसके वर्तमान समय में होने का बोध होता है, यानी फिलहाल जो कार्य हो रहा है उसे वर्तमान काल कहते हैं। जैसे अब क्या है, अध्यापक बच्चों को पढ़ा रहे हैं, हनी जूस पी रहा है, लड़की सेब खा रही है, माताजी खाना बना रही है, तो इनमें जो है पढ़ा रही है, पी रही है, है खा रहे खा रही है, बना रही है, इन क्रियाओं में कार्य वर्तमान समय में हो रहा है, चल रहा है।
तो ये कार्य क्या है? वर्तमान काल की ये क्रियाएँ हैं। ठीक है तो वर्तमान काल के भेद, वर्तमान काल के तीन भेद होते हैं, सामान्य वर्तमान काल, अपूर्ण वर्तमान काल और संदिग्ध वर्तमान काल। अब सामान्य वर्तमान काल क्या है? सामान्य वर्तमान काल वह है क्रिया का वह रूप है जिसमें कार्य के वर्तमान समय में होने का बोध होता है, उसे सामान्य वर्तमान काल कहते हैं। जैसे लड़की गाना गाती है, लड़का ब्रश करता है, पिताजी सुबह व्यायाम करते हैं, मैं पत्र लिखता हूँ। तो इन वाक्यों में क्या है बेटा, इसमें कार्य वर्तमान समय में हो रहा है और इसमें वाक्यों के पीछे ती है, ता है, ते है आदि लगे हुए हैं। तो आप इसकी पहचान रखो कि जिन वाक्यों के पीछे ता है, ती है, ते है आदि आते हैं, वो होते हैं सामान्य वर्तमान काल के। उसके बाद आता है अपूर्ण वर्तमान काल। अपूर्ण वर्तमान काल क्या है बेटा? क्रिया के जिस रूप से यह पता चल रहा है कि कार्य अभी वर्तमान समय में चल रहा है, ठीक है, यानी अभी वो कंप्लीट नहीं हुआ है, अभी वो चल रहा है, उसे अपूर्ण वर्तमान काल कहते हैं। जैसे कप, छत पर कपड़े सूख रहे हैं, कोहली बल्लेबाजी कर रहा है, कार सड़क पर दौड़ रही है, सोनिका पत्र लिख रही है, गौरव खाना खा रहा है। तो इसमें क्या है बेटा, इनमें ये जो वाक्य हैं इनमें कार्य अभी हो रहा है, कार्य कंप्लीट नहीं हुआ है। और इसमें इसकी पहचान क्या है कि इसमें वाक्यों के पीछे रहा है, रही है, रहे हैं आदि लगा हुआ होता है। तो ये जो वाक्य हैं ये हैं अपूर्ण वर्तमान काल के। उसके बाद आ जाता है संदिग्ध वर्तमान काल। संदिग्ध वर्तमान काल क्या है कि इसमें है तो वर्तमान काल ही कि इसमें कार्य चल रहा है, लेकिन उस कार्य के होने या करने में संदेह होता है। क्रिया के जिस रूप से कार्य के वर्तमान काल में होने या करने में संदेह हो, उसे संदिग्ध वर्तमान काल कहते हैं। जैसे भैया अभी सो रहा होगा, क्या पता भैया अभी उठ गया हो, तो हम सिर्फ क्या लगा रहे हैं, अंदाजा लगा रहे हैं कि भैया अभी सो रहा होगा, श्याम पुस्तक पढ़ता होगा, माँ खाना बना रही होगी, पावन विद्यालय जाता होगा। तो इसमें जो है पीछे जो है होगा, होगी, होगी, इस तरह के जो शब्द लगे हुए होते हैं, तो ये कार्य की संदिग्धता को बता रहे हैं कि वर्तमान काल में वो कार्य पता नहीं हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो ये होते हैं संदिग्ध वर्तमान काल की। इससे आगे बेटा हम अगली वीडियो में पढ़ेंगे।